क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर, गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन शांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं सबसे लोकप्रिय कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस खास विशेष कार्यक्रम में बात करेंगे जन्माष्टमी व्रत 2018, जो इस बार का बहुत ही अद्भुत संयोग पर बन रहा है। ऐसी मान्यता है कि इस बार जन्माष्टमी बिल्कुल ऐसे ही शुभ संयोग पर बना है जैसा कि द्वापरयुग में भगवान श्री कृष्ण के जन्म के समय बना था। और इस संयोग को भगवान श्री कृष्ण के जयंती के रूप में हम लोग जन्माष्टमी के तौर पर मनाते हैं। तो इस जन्माष्टमी में 5245 वर्षों के बाद ऐसे अद्भुत बने संयोग पर खास करके आपको कुछ विशेष सावधानी भी रखनी चाहिए। आप सभी जानते हैं किसी भी पर्व त्योहार में हम सभी लोग भगवान की, ईश्वर की, देवी देवताओं की पूजा आराधना इसलिए करते हैं जिससे हम अपने जीवन में सुख, समृद्धि और शांति प्राप्त करें और हमारा परिवार खुशहाल रहे और इसके साथ ही हमारे जीवन में नई तरक्की, नई उन्नति और हम सदैव प्रगति के मार्ग पर अग्रसर रहें। लेकिन वहीं पर्व के समय कुछ विशेष ऐसी बातों को हमें ध्यान देना चाहिए जो उस वक्त नहीं करना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस वर्ष का संयोग लगभग 5245 वर्षों के बाद बना है। <clears throat> भगवान विष्णु के आठवें अवतार भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म सिर्फ भारत ही नहीं, भारत सहित दुनिया भर में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है।
और इस बार के अद्भुत संयोग पर आपको अब हम बताने जा रहे हैं ऐसे सात काम जो आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए, वरना आपके जीवन में बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। ऐसे में जन्माष्टमी के अवसर पर श्री कृष्ण भगवान का पूजन और व्रत रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस अवसर पर अगर आप व्रत नहीं भी रखते हैं तो पुण्य लाभ के लिए कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। इस बार जन्माष्टमी में सबसे पहला काम आपको याद रखना है, क्योंकि मैंने बताया आपको जन्माष्टमी बहुत ही शुभ संयोग पर बन रहा है। इस बार का जन्माष्टमी 2 सितंबर को त्रिपुष्कर योग पर बना है। इस योग में जो भी शुभ फल आपको मिलता है, ऐसी मान्यता है कि वो 3 गुना मिलता है। यदि आप कोई भी शुभ कार्य करते हैं तो उनका 3 गुना लाभ आपको परिणाम के स्वरूप मिलता है। इसलिए इस मुहूर्त में अगर आप परनिंदा अर्थात कि अपने लाभ के लिए दूसरों को नुकसान पहुंचाने का कोई भी प्रयास करते हैं या किसी की निंदा करते हैं तो इसका भी आपको 3 गुना पाप भोगना पड़ सकता है। इसलिए जन्माष्टमी में ऐसे किसी भी गलत काम को करने से बचें। अब आइए बात करते हैं दूसरा, जो आप सभी के लिए ध्यान रखने वाली विशेष बात है, घर में भगवान श्री कृष्ण कान्हा की पुरानी मूर्तियों के बारे में। अगर आपके घर में भगवान श्री कृष्ण कान्हा की पुरानी मूर्तियां हैं तो जन्माष्टमी के दिन भी उनकी पूजा अवश्य करें। उन्हें भी माखन और मिश्री का भोग अवश्य लगाएं। कुछ लोग नई मूर्तियों की पूजा करते हैं और पुरानी मूर्तियों को जल में प्रवाहित कर देते हैं, लेकिन जब तक पुरानी मूर्ति आपके घर में रखा हुआ है तब तक उसे आप पूजा किए बिना ना छोड़ें। ऐसा करना आपके लिए शुभ नहीं माना जाता है। तो इसलिए जब तक आपके घर में मूर्ति रखी हुई है तब तक आपको पूजा करनी चाहिए। अब तीसरी बात, वाद विवाद इस दिन ना करें। खास करके जन्माष्टमी के दिन मन को शांत बनाए रखें और ईश्वर का ध्यान करें, आराधना करें। जन्माष्टमी के व्रत को व्रत राज भी कहा जाता है, अर्थात सभी व्रतों में बहुत ही महान संज्ञा दी गई है। इस दिन घर में शांति और सद्भाव बनाए रखने से माता लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं। जन्माष्टमी को निश्चित रूप से यदि आप अपने मन को शांत रखते हैं तो जन्माष्टमी की रात सिद्धि की रात भी मानी जाती है। इसलिए इस दिन आप अध्यात्म की ओर अपने ध्यान को केंद्रित करें। बेवजह के वाद विवाद एवं कलह क्लेश से अपने आप को दूर बनाए रखने का प्रयास करें। अब बात करते हैं अगली बात, चौथी बात जो आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए, काम भावना पर नियंत्रण रखें। शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि जन्माष्टमी, शिवरात्रि और नवरात्रि के दिनों में संयम का पालन करना चाहिए। इन दिनों या इन रातों में हमें यौन संबंध और काम भावना पर नियंत्रण रखना चाहिए। इससे व्रत सफल होता है एवं पुण्य की प्राप्ति होती है। तो इस दिन आपको अपने काम भावना पर नियंत्रण रखना चाहिए। अब पांचवा बात जो आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए, जन्माष्टमी का त्यौहार साल में एक बार आता है और इस बार तो विशेष संयोग बना हुआ है। ऐसे में इस दिन को आप सोने में व्यर्थ ना करें। जन्माष्टमी के दिन सुबह उठकर स्नान ध्यान करें और भगवान श्री कृष्ण का पूजा करें। इस दिन भागवत गीता, विष्णु पुराण या श्री कृष्ण लीला का पाठ करना आपके लिए शुभ फलदायी माना जाएगा। अब आइए बात करते हैं छठा उपाय जो आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। आप सभी जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण भगवान विष्णु के आठवें अवतार हैं और भगवान विष्णु को तुलसी बहुत ही प्रिय है। विष्णु पुराण के अनुसार भगवान के भोग में तुलसी का पत्ता अवश्य होना चाहिए। बिना तुलसी पत्ता से भगवान प्रसाद स्वीकार नहीं करते हैं। इसलिए आप जो भी भोग भगवान श्री कृष्ण जी को अर्पित करें उसमें तुलसी का पत्ता जरूर डालें। अब आइए बात करते हैं सातवां बात जो आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। जन्माष्टमी के दिन अगर आप व्रत पूजन नहीं भी करते हैं तो भी इस दिन मांस मदिरा के सेवन से परहेज रखकर अपने आप को पुण्य का भागी बना सकते हैं और जन्माष्टमी के दिन पूर्ण रूप से आपको सात्विक भोजन ही करना चाहिए। हो सके तो आप भगवान श्री कृष्ण के जन्म के समय रात्रिकाल में अपने आसपास के किसी भी मंदिर में जाके आप भजन आरती सुन सकते हैं, उन्हें प्रणाम कर सकते हैं और जन्म का उत्सव मना सकते हैं। इससे आपके जीवन में आनंद का प्राप्ति होगा और आप परमानंद की ओर अग्रसर होंगे। तो दर्शकों, इन छोटी-छोटी सात बातों को आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। फिर मुलाकात होगी आप सभी दर्शकों से अगले कार्यक्रम में। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।